वीर और जादुई चिड़िया चलते चलते बहुत ही सुंदर पहाड़ी गांव में पहुंचते हैं। वीर वहां पर ठहरता है।
बेटे वीर, यहीं पर वो चीज है जिससे कि आप अपने फुर्सतगंज को सुरक्षित कर सकते हैं। हम और आपको मिलकर उस जादुई वस्तु को ढूंढना होगा जिससे बहुत ही तीव्र रोशनी निकलती है।
वीर को कुछ दिखाई पड़ता है। वीर आगे बढ़ता है और अपना आकार छोटा करता है।
हाँ पुत्र, यही वो चीज है जिसकी हम और आप सब मिलकर तलाश कर रहे थे। अब इससे हम फुर्सतगंज को बड़े ही आसानी से बचा सकते हैं। फिर वीर उस जादुई चमकीली चीज को उठाता है।
और फिर वीर उस जादुई चमकीली चीज़ को लेकर फुर्सतगंज के लिए रवाना हो जाता है।
वीर उस जादुई दवा को लेकर दादाजी के पास आता है। दादाजी, अब मैं इस दवा को लेकर आया हूँ, क्या अब हम वास्तव में फुर्सतगंज को बचा सकते हैं?
हाँ बेटे, अब हमारी विपदा टल गई, अब हमारे फुर्सतगंज को कोई भी खतरा नहीं है। जब आप जैसा वीर यस पृथ्वी पर है तो हमारे फुर्सतगंज को कोई भी खतरा नहीं हो सकता।
दादाजी की यह बात सुनकर वीर बहुत ज्यादा प्रसन्न होता है।
वीर, जल्द से जल्द हमें इस दवा को आस पड़ोस के गांव और फुर्सतगंज में इस दवा को जल्द से जल्द बिखेर देना चाहिए, जिससे कि यह महामारी जल्द से जल्द टल जाए।
हाँ इमली, आपकी सलाह तो वाकई बहुत अच्छी है, परंतु दादाजी आप बताइए, क्या ये काम हमको जल्द से जल्द करना चाहिए?
हाँ वीर, हमें जल्द से जल्द फुर्सतगंज और आस पड़ोस के सभी गांव शहरों में इस दवा को बिखेर देना चाहिए।
इतने में ही वहां पर चिंटू आ जाता है और वीर से कहता है,
अरे वीर मेरे दोस्त, क्या लेकर आया है? चमकदार चीजें हमको भी बताओ। अरे तो तुझे पता है मैं कितना मारता हूँ।
फिर चिंटू वीर पर लात घूंसा मारने लगता है। चिंटू तो चला गया, लेकिन वीर के मन में एक बहुत बड़ी शंका है कि दोबारा से हमारे फुर्सतगंज, हमारे पृथ्वी लोक पर कोई आक्रमण ना कर दे। फिर वीर सोचने के बाद उड़ता है और वहां पर दवा को बिखेरने लगता है। वीर धीरे धीरे पूरे फुर्सतगंज में उस मैजिकल दवा को बिखेर देता है और फिर धीरे धीरे सभी सुरक्षित हो जाते हैं। एक गांव में रामू नाम का किसान अपने बेटे तथा अपनी पत्नी के साथ अपना जीवन खुशी खुशी बिता रहा था। तथा रामू बहुत ही मेहनती था, अपने खेतों में जाता और खूब मेहनत करके पैसा इकट्ठा करता।